Hello everyone, myself Pranav Jain and this video is dedicated to all my juniors. So इस वीडियो में मैं आपको abdomen and pelvis anatomy के important टॉपिक्स मार्क करवाने वाला हूँ और उन टॉपिक्स के बारे में भी बताऊंगा जिनका आपको आइडिया होना चाहिए। देखिए, abdomen and pelvis anatomy वाली जो यूनिट है बहुत ज़्यादा लेंदी है, टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन इसका वेटेज भी बहुत ज़्यादा होता है। अब कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो शुरू से एंड तक पढ़ते हैं, कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनका ऑन ऑफ ऑन ऑफ चलता रहता है, कुछ पढ़ा है, कुछ टॉपिक्स पढ़े हुए हैं, कुछ नहीं पढ़े हुए हैं, और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम से पहले पढ़ते हैं। मतलब ये वो टाइम है, अब फर्स्ट ईयर के फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम आने वाले हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स पैनिक कर रहे हैं। सो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको abdomen and pelvis anatomy के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूँ जिनकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है एग्ज़ाम में आने के लिए। सो इस वीडियो को आप एंड तक देखेगा, होपफुली आपको इससे बेनिफिट मिलेगा। सो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो से।
मैं आपको बीडी चौरसिया के थ्रू बताने वाला हूँ, बट अगर आप विश्राम सिंह या कोई और बुक प्रीफर करते हैं तो आप उससे भी सेम टॉपिक प्रिपेयर कर सकते हैं। तो abdomen and pelvis में इसमें 21 चैप्टर्स दे रखे हैं। हम चैप्टर वाइज देखेंगे कि कौन कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो पहला चैप्टर है हमारा इंट्रोडक्शन एंड ऑस्टियोलॉजी, जिसको आपको बिल्कुल स्किप कर देना है, एक भी वर्ड नहीं पढ़ना है इस चैप्टर में से। तो हमने कर दिया है इस चैप्टर को स्किप। अब हमारा है next chapter that is anterior abdominal wall. अब हम देखेंगे इसमें से आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो पहला जो टॉपिक है जिसका आपको सिर्फ रीड करना है जिसको, वो है muscles of anterolateral abdominal wall. कभी-कभी नाम पूछ लेते हैं और ये वाइवा के लिए भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट टॉपिक का आइडिया आपको होना चाहिए इंग्वाइनल लिगामेंट, तो इसको भी आपको रीड करना है, याद नहीं करना है, सिर्फ एक रीडिंग दे लीजिए सेफ साइड के लिए। अब जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है rectus sheath. देखिए, एग्जामिनर जनरली rectus sheath पूछता है, बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं rectus sheath के, तो ये अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है इंग्वाइनल कैनाल। इंग्वाइनल कैनाल भी अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अब एक क्वेश्चन आ जाता है कभी-कभी स्पर्मेटिक कॉर्ड पे। देखिए, इतना फ्रीक्वेंट नहीं है पर यह भी इंपॉर्टेंट है, तो स्पर्मेटिक कॉर्ड इंपॉर्टेंट है। अब लास्ट आते हैं हम इसकी क्लिनिकल पे। तो क्लिनिकल में दिया है हर्निया, सारे हर्निया दिए हैं, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है difference between direct and indirect inguinal hernia, जिस पे मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है। तो हमने फर्स्ट चैप्टर को स्किप कर दिया कि कुछ नहीं पढ़ना है। सेकंड चैप्टर है एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल, जिसमें से rectus sheath, inguinal canal, spermatic cord and hernia, ये आपको एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है। और muscles of anterior abdominal wall and inguinal ligament को आपको सिर्फ रीड करना है। अब देखेंगे हम अपना third chapter that is male external genital organs.
तो इस वाले चैप्टर में से आपको हाइड्रोसील क्या होता है वो पता होना चाहिए। इस वाले डायग्राम को आपको प्रिपेयर करना है, थ्योरी में नहीं जाना है, सिर्फ और सिर्फ आप डायग्राम याद कर लीजिए। और वेरिकोसील क्या होता है इस चीज़ का आइडिया होना चाहिए। और जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है डिसेंट ऑफ टेस्टिस। तो इस वाले चैप्टर में आपको सिर्फ इतना ही करना है। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, that is abdominal cavity and peritoneum. अब ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। तो अब इसमें जो पहला टॉपिक आपको पढ़ना है वो है पेरिटोनियम, कि पेराइटल पेरिटोनियम और विसरल पेरिटोनियम में क्या डिफरेंस होता है। एग्जाम में नहीं पूछते हैं, बट अगर आपने ये नहीं पढ़ा तो आपको greater omentum, lesser omentum, mesentery ये सब आपको क्लियर नहीं हो पाएगा। सो इस वजह से मैंने इस पे टॉपिक पे भी वीडियो अपलोड कर दी है। देन एग्जाम के लिए greater omentum, lesser omentum and mesentery आपको याद करना है, अच्छे से प्रिपेयर करना है। अब एक टॉपिक आ जाता है हमारा एपिप्लोइक फोरामेन। ये है इस चैप्टर का अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसको हम ओमेंटल फोरामेन या फिर फोरामेन ऑफ विंस्लो भी बोलते हैं। अब एक पॉजिटिव बात देखिए, ये वाला जो डायग्राम है ना, ये मैंने आपको बताया हुआ है। अब इस वाले डायग्राम में क्या बेनिफिट्स हैं, आप इस डायग्राम को बहुत सारे क्वेश्चंस में अप्लाई कर सकते हैं। मेसेंट्री वाले में greater omentum, lesser omentum, greater sac, lesser sac, pouches में काफ़ी जगह ये वाला डायग्राम बन सकता है। तो ये वाला डायग्राम भी आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन इस वाले चैप्टर में आपको जो सिर्फ रीड करना है वो है Morison's pouch and pouch of Douglas, जिसको हम hepatorenal pouch and recto uterine pouch भी बोलते हैं। सो हमारा ये वाला चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम देखते हैं थर्ड वाला जो चैप्टर था मेल एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन्स, उसमें से आपको एक डायग्राम मैंने बताया था वो अच्छे से प्रिपेयर करना है, एंड डिसेंट ऑफ टेस्टिस जो कि एक अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आपको रीड क्या करना है, हाइड्रोसील और वेरिकोसील। फोर्थ चैप्टर था हमारा एब्डोमिनल कैविटी एंड पेरिटोनियम। अब आपको एग्जाम के लिए greater omentum, lesser omentum, mesentery and epiploic foramen अच्छे से प्रिपेयर करना है। पेरिटोनियम अगर आप पढ़ेंगे तभी आपको ये वाले टॉपिक्स क्लियर होंगे। और अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एपिप्लोइक फोरामेन। और रीड क्या करना है, Morison's pouch and pouch of Douglas. Next chapter है हमारा abdominal part of oesophagus and stomach. तो इसमें आपको पूरा स्टमक पढ़ना है। तो जो हमारा स्टमक वाला टॉपिक है वो आपको पूरा प्रिपेयर करना है। इस पे मैं कंप्लीट वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अब देखिए स्टमक में जो अलग से सेपरेट क्वेश्चन आता है वो है स्टमक बेड। कभी-कभी स्टमक बेड भी एज अ सेपरेट क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो आपको स्टमक में स्टमक बेड, स्टमक की blood supply, nerve supply, lymphatic drainage और क्लिनिकल। सो इस वाले चैप्टर में से आपको सिर्फ इतना ही पढ़ना है। Stomach as a long question आ जाता है।
चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट चैप्टर पे, that is small and large intestine. अब ये वाला जो चैप्टर है ना, इसमें आपको डिओडेनम पढ़ना है। डिओडेनम के parts first, second, third and fourth part. Duodenum के चार पार्ट्स होते हैं, चारों पे मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो आप वहां से देख के अपना टाइम सेव कीजिए। देन आपको मैकल्स डाइवर्टिकुलम पता होना चाहिए कि एम्ब्रियोलॉजी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि कैसे होता है, कहाँ से ये अराइज करता है, इस पे भी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। और लास्टली जो इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है vermiform appendix. Ultra important topic है इस चैप्टर का, तो बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं इस क्वेश्चन के आने के। इस पे भी मैंने कंप्लीट वीडियो अपलोड कर दिया है। तो आपको इस वाले चैप्टर में से भी जो हमारा स्मॉल एंड लार्ज इंटेस्टाइन है, डिओडेनम के पार्ट्स पढ़ने हैं, मैकल डाइवर्टिकुलम पढ़ना है और अपेंडिक्स पढ़ना है पूरा। चलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, that is large blood vessels of the gut. अब इस वाले चैप्टर में से देखिए सीलिएक ट्रंक कभी-कभी पूछ लेते हैं, आपको ब्रांचेस वगैरह देख लेना, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। बट अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट टॉपिक की तो वो है portal vein. Portal vein and portocaval anastomosis और इसके क्लिनिकल, ये तीनों चीज़ें अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है जो आपको अच्छे से याद करनी है, जिन पे मैं वीडियो भी अपलोड कर चुका हूँ। देखिए मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी पोर्टल वेन की क्लिनिकल एनाटॉमी, तो उसी को आप पोर्टोकेवल एनास्टोमोसिस में लिखिएगा। तो ये वाला चैप्टर भी हमारा ख़त्म हो चुका है। अब है हमारा next chapter, that is extra hepatic biliary apparatus, जिसमें से हमें सिर्फ और सिर्फ ये दो law, that is Courvoisier law and Calot's triangle, ये दो आपको रीड करने हैं, याद नहीं करने हैं। सो इस वाले चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ आपको इतना ही करना है। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, that is spleen, pancreas and liver. अब देखिए स्प्लीन में पूछते हैं लिगामेंट्स ऑफ स्प्लीन, पेनक्रियाज में पूछते हैं डेवलपमेंट ऑफ पेनक्रियाज, और लिवर में भी पूछते हैं लिगामेंट्स ऑफ स्प्लीन। तो स्प्लीन में आपको क्या करना है, इसके रिलेशन, तो ये वाला डायग्राम बनेगा, बहुत ज़्यादा अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन इसके बाद हमारा आ जाता है पेनक्रियाज का डेवलपमेंट। देखिए पेनक्रियाज ओवरऑल भी आपको रीड करना है, बट एग्जाम के लिए डेवलपमेंट ऑफ पेनक्रियाज मैंने वीडियो अपलोड कर दी है। और लास्ट जो आपको चीज़ करनी है वो है लिवर के लिगामेंट्स। लिवर को वाइवा के लिए भी पढ़ना होता है, तो इस वजह से आप लिवर की एक फुल रीडिंग ले लीजिएगा। तो इस वाले चैप्टर में से अगर हम देखें तो एट्थ वाले चैप्टर में हमने करा, सेवन्थ वाले में पोर्टल वेन और पोर्टोकेवल एनास्टोमोसिस, एट्थ वाले में आपको एग्जाम के लिए कुछ नहीं करना है, बस Courvoisier law and Calot's triangle पढ़ लेना है। नाइन्थ वाला जो चैप्टर था स्प्लीन, पेनक्रियाज एंड लिवर, उसमें आपको पेरिटोनियल रिलेशन ऑफ स्प्लीन याद करना है, डेवलपमेंट ऑफ पेनक्रियाज एम्ब्रियोलॉजी के लिए इंपॉर्टेंट है, एंड लिगामेंट्स ऑफ लिवर। बाकी पेनक्रियाज और लिवर की एक रीडिंग करनी है सेफ साइड के लिए। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, that is kidney and ureter.
तो जो ये वाला चैप्टर है किडनी एंड यूरेटर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। किडनी के रिलेशंस बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। कैप्सूल्स ऑफ किडनी, देन आपको पार्ट्स वगैरह कुछ नहीं पढ़ना है और आपको पढ़नी है blood supply and clinical of kidney. तो ये चारों टॉपिक पे मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अब जिस पे मैंने वीडियो अपलोड नहीं करी है वो है यूरेटर के कॉन्स्ट्रिक्शन। तो एक बहुत छोटा सा टॉपिक है कॉन्स्ट्रिक्शंस ऑफ यूरेटर, ये आपको पढ़ने हैं, एग्जाम में पूछ लेते हैं। ये वाला इसका डायग्राम है। तो इस वाले चैप्टर में से अगर हम देखें तो किडनी के relation, capsule, blood supply, clinical सब पे वीडियो अपलोड हो चुकी है। यूरेटर के कॉन्स्ट्रिक्शन जो आपको बुक से करना है, इस पे वीडियो मैं नहीं बनाऊंगा। देन नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारा डायफ्राम। ये वाला चैप्टर मिस हो गया है सुप्रारीनल ग्लैंड, तो इसमें से भी आपको कुछ नहीं करना है। जो डायग्राम डायफ्राम वाला चैप्टर है इसमें से आपको एक ये वाला डायग्राम याद करना है। देन एक ये बॉक्स बना हुआ है जिसमें ओपनिंग्स दिखा रखी हैं, major openings in the diaphragm और इसके क्लिनिकल एनाटॉमी। तो आपको डायफ्राम वाले चैप्टर में से सिर्फ और सिर्फ इतना करना है। अब नेक्स्ट चैप्टर है पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल, जिसमें से आपको कुछ भी नहीं करना, तो हम इसको स्किप कर देंगे। तो गाइस हमारा जो एब्डोमेन वाला पार्ट था वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम शिफ्ट करेंगे अपने पेल्विस वाले पार्ट पे। इसमें पहला चैप्टर है perineum, most important and most difficult chapter. तो इसमें आपको पेरिनियल बॉडी एक इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन पूछ, पूछ लेते हैं। देन इशियो एनल फोसा, बहुत ज़्यादा इस, इस चैप्टर का अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इशियो एनल फोसा। तो ये आपको अच्छे से करना है, सारे डायग्राम्स प्रिपेयर करने हैं, क्लिनिकल एनाटॉमी अच्छे से करनी है। और लास्ट चीज़ जो आपको इस चैप्टर में से करनी है वो है पेरिनियल मेम्ब्रेन। तो तीन टॉपिक्स हैं, पेरिनियल बॉडी, इशियो एनल फोसा और पेरिनियल मेम्ब्रेन, जो आपको एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है। और एक टॉपिक है हमारा पुडेंडल कैनाल, ये है पुडेंडल कैनाल जो आपको एक रीडिंग देनी है इस टॉपिक को। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, that is preliminary consideration of boundaries and contents of pelvis, जो कि आपको क्या करना है, स्किप करना है। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है कि आपको इस चैप्टर को स्किप कर देना है और हमने इसको स्किप कर दिया है। अब नेक्स्ट चैप्टर है यूरिनरी ब्लैडर एंड यूरेथ्रा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये वाला भी। तो आपको यूरिनरी ब्लैडर के लिगामेंट्स करने हैं और यूरिनरी ब्लैडर की नर्व सप्लाई, ये फिजियोलॉजी में भी पूछते हैं यूरिनरी ब्लैडर की नर्व सप्लाई, जो कि एक अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है।
तो हम तीन चैप्टर कर चुके हैं, perineum, then preliminary consideration of bounds and जो हमारा पेल्विक वाला था, एंड फिफ्टींथ वाला चैप्टर है यूरिनरी ब्लैडर एंड यूरेथ्रा। तो इसमें आपको ये तीन टॉपिक्स याद करने हैं एग्जाम के लिए। ये वाला रीड करना है पुडेंडल कैनाल, देन इस वाले चैप्टर में कुछ नहीं करना है, स्किप कर देना है। देन यूरिनरी ब्लैडर में आपको लिगामेंट्स और नर्व सप्लाई। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, that is female reproductive organs. तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में आपको यूट्रस पढ़ना है। अब देखिए यूट्रस पढ़ने के लिए आप बेस्ट है आप सपोर्ट्स ऑफ यूट्रस पढ़ लीजिए। सपोर्ट्स ऑफ यूट्रस पढ़ेंगे आपको उसमें पूरा क्लियर हो जाएगा, चाहे इसमें ब्रॉड लिगामेंट्स ऑफ यूट्रस भी आ जाएंगे, देन हमारे ये जो इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं ये भी आ जाएगा जिसको हम यूट्राइन एक्सिस बोलते हैं। तो ये वाला जो टॉपिक है सपोर्ट्स ऑफ यूट्रस, ये अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एज अ लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। होपफुली आगे मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा जल्दी, बट मैंने अभी इस पे वीडियो नहीं बनाई है, तो आप इसको प्रिपेयर कर लीजिएगा और इसकी क्लिनिकल भी देख लीजिएगा। अब है हमारा next chapter, that is male reproductive organ. अगर हम इस चैप्टर के बारे में बात करें तो आपको पढ़ना है प्रोस्टेट। तो प्रोस्टेट ग्लैंड आपको पूरा पढ़ना है विद क्लिनिकल। तो आप देख ही सकते हैं मैंने पूरा पढ़ा हुआ है इसको, आपको ये पूरा पढ़ना है। और एज चेंजेस इन प्रोस्टेट भी पढ़ने हैं, जो कि प्रॉफ के लिए एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हमारा ये वाला चैप्टर भी ख़त्म हो चुका है। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में आपको सपोर्ट्स ऑफ यूट्रस पढ़ना है, ultra important. Male reproductive organs में प्रोस्टेट अल्ट्रा इंपॉर्टेंट। अब आ जाता है हमारा रेक्टम एंड एनल कैनाल। तो इस वाले चैप्टर में से आपको जो रीड करना है, मतलब जो आपको याद करना है वो है म्यूकोसल फोल्ड्स। देन आपको याद करना है ये वाला diagram, blood supply of rectum and anal canal and lymph drainage of rectum and anal canal. और इसकी क्लिनिकल, क्लिनिकल में आपको लिखनी है हिमरॉइड्स। तो हिमरॉइड्स अलग से भी पूछ लेते हैं, और आपको अगर रेक्टम एंड एनल कैनाल पे कोई क्वेश्चन आया तो वो भी बताना है। देन इसके बाद जितने भी चैप्टर हैं आपको सारे स्किप कर देना है। तो हम सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नोट कर चुके हैं। तो रेक्टम एंड एनल कैनाल में ये वाले सब करने हैं। अब एक बार फास्ट देख लेते हैं हमने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़े हैं। तो एग्जाम में आपको एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है rectus sheath ultra important, inguinal canal ultra important and difference between inguinal and direct and indirect inguinal hernia ultra important. Then descent of testis ultra important, epiploic foramen ultra important.
Stomach ultra important, appendix ultra important, portal vein and portocaval anastomosis, ये भी हमारे अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। देन स्प्लीन के ligaments, development of pancreas and ligaments of liver, इनमें से peritoneal relation of spleen and development of pancreas ultra important, kidney ultra ultra important है। देन हम आप डायफ्राम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट काफ़ी बार इनको पूछ लेते हैं। देन पेरिनियम में अगर बात करें तो ये तीनों अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। पेरिनियम में मैंने आपको जितने भी बताया ना, ये पेल्विस वाले पार्ट में, ये सारे ही अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं।
So guys, this is all about the important topics under the anatomy of abdomen and pelvis. I really hope आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा एग्जाम में प्रिपेयर करने के लिए। And if you guys want another video on important topics of other unit, do tell me in the comment section. और मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने batchmates के साथ शेयर कीजिए और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी कर दीजिए। So and in the last I would like to wish you all the best for your upcoming exam. Prepare well and take care.